नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है live cities. देखिए, पहले तेजस्वी यादव और बाद में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव भी ED के सामने पेश नहीं हुए। देखिए, आपको मालूम है कि लैंड फॉर जॉब स्कैम मामले में ED की तलवार लालू और तेजस्वी दोनों पर ही लटक रही है और आपने देखा कि पहले तेजस्वी यादव पेश नहीं हुए और बाद में लालू ने स्वास्थ्य का हवाला दिया और वो भी ED के सामने पेश नहीं हुए। तो ऐसे में अब बड़ा सवाल ये खड़ा होता है जनाब कि क्या ऐसा करके लालू और तेजस्वी दोनों अपने लिए मुसीबतें खड़ी कर रहे हैं। तो देखिए, आज हम इसी मुद्दे पर सीधी बातचीत करेंगे Patna High Court के जाने माने एडवोकेट देव प्रकाश जी से। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
जी धन्यवाद।
जी, जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा कि ED का शिकंजा लालू और तेजस्वी यादव पर लटक रहा है, पूरा मामला वकील साहब संक्षेप में समझना चाहेंगे।
देखिए, मामला पूरा तो हम नहीं जानते हैं कि लैंड फॉर जॉब स्कैम है क्या और कैसे हुआ और कैसे आरोप बना और क्या क्या है, वो तो हमारे पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो बोलना सही नहीं होगा।
जी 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 जी
जो आप ED वाला मामला है वो बताइए, ED उसमें इंक्वायरी कर, ED के अंदर बहुत सारा एक्ट आता है, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट भी आता है उसके अंदर।
जी हम्म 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 हम्म
और चूंकि ये मामला रेलवे की बहाली से जुड़ी हुई है, रेलवे की बहाली में क्विड प्रो को सिस्टम में ज़मीन लेके बहाली इस ढंग की बात है, यह एलिगेशन है, यह आरोप है।
बिल्कुल बिल्कुल जी, जमीन जी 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 हम्म एलिगेशन आरोप जी
तो आरोप है तो रेल मंत्री तो लालू जी थे, तो तेजस्वी यादव रेल मंत्री थे भी नहीं।
हम्म हम्म
लेकिन चूंकि ED एक्ट का जो कैनवास है वो बहुत ही वास्ट है, बहुत वाइड है, तो सेक्शन थ्री में लिखा गया है कि या तो आप प्रेडिकेट ऑफेंस माने कोई क्राइम करके आपने पैसा कमाया है, या किसी क्राइम से पैसा किसी को आया है, उस प्रॉपर्टी के मालिक आप भी हैं, किसी किसी प्रकार से लाभान्वित आप हुए हैं और आपके पूरे आपके हाथ में है, तो भी दोनों मामले में ED उसमें सुनेगी।
हम्म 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 जी
तो इनके पास कोई वो दिल्ली का कोई मकान है, उसके बारे में कहा जाता है कि उस मकान में कोई कंपनी थी, उसमें इनका शेयर होल्डिंग था, वो उसमें ये भी थे, मैंने ये, ये मतलब वहाँ पर इनका मालिकाना हक में है।
हम्म जी हम्म जी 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 हम्म
इन्होंने कहा that house has come through the predicate offence, मतलब उस क्राइम से आया है। ये एलिगेशन है, इसकी जांच होगी, प्रूव होगा, तब न पता चलेगा कि भाई उसी ऑफेंस है, किसी और जगह पेमेंट आया।
हम्म हम्म जी हम्म हम्म हम्म
तो ये, ये बात है कि इतने का मकान था, इतना दाम हो गया, तो बहुत प्रॉपर्टी का दाम दस गुना हज़ार गुना बढ़ गया, कौन सी बड़ी बात है वो नहीं, हम उस बात पर कुछ बोलना भी नहीं चाहेंगे।
हम्म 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 हम्म
लेकिन जहाँ तक बात है सम्मन की, जो आपने सम्मन की बात करी है, तो सम्मन तो करना उनको अधिकार में है।
हम्म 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 हम्म
जो पीएमएलए एक्ट है उसमें सेक्शन फिफ्टी में सम्मन का राइट दिया हुआ है, और जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी हैं पीएमएलए एक्ट के अंदर ED में, वो सम्मन कर सकते हैं।
जी हम्म जी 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 हम्म हम्म
और सम्मन करने के बाद सम्मन में जाया जाता है। अगर सम्मन में आप नहीं जाएंगे तो इन्फोर्स कर सकते।
हम्म।
लॉ कहीं भी किसी भी एक्ट में इन्फोर्समेंट प्रोविज़न होता है, उस चूँकि एक्ट है ना, पार्लियामेंट का एक्ट है, तो एक्ट में अगर, अगर मान लीजिए कि उसकी बात आप नहीं मानेंगे तो कोई महफिल में जाना तो है नहीं कि आप गए गए नहीं हुआ, किसी की शादी का निमंत्रण तो है नहीं, आप मनमाना है कि।
जी। अच्छा। जी जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, मनमानी तो चलेगी नहीं।
लेकिन एक बात और भी है कि सम्मन में एक बार नहीं जाना, दो बार नहीं जाना, या कोई कारण देना कि इस कारण बस हम नहीं आ पा रहे हैं, और कन्विंसिंग रीजन होना चाहिए, जिसको कहता है कोजेंट और इंटरवेनिंग कॉज होना चाहिए।
जी। जी जी। जी जी जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
हम बीमार हैं या हम बाहर हैं या फलाने कार्य से हम लगे हुए हैं, हमें इतना समय दिया जाए, हम बाद में अपियर तो होना है ही, आज हो कल हो उसमें अपियर होना ही पड़ेगा।
हम्म। हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अगर नहीं अपियर होंगे तो कंपेलिंग प्रोविजंस उसमें ऑलरेडी I P C one seventy four थोड़ा गाइडेड होता है, जिसमें कोई वारंट भी इशू करेगा, नॉन बेलेबल वारंट भी इशू करेगा, अरेस्ट भी करेगा, सब कर सकती है।
hmm. जी। वारंट भी इशू हो जाता है, गिरफ्तारी भी हो जाती है।
लेकिन सम्मन का स्टेज पर ये मामला लागू नहीं होगा।
अच्छा।
सम्मन में अगर मान लीजिए आया है, किसी डेट पर कोई अपियर नहीं कर पा रहे हैं, तो टाइम लेते हैं सम्मन में, एक दो बार तीन बार तो समय ले ही सकता है आदमी भाई इसी कारण से।
जी। जी जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
पर हम लोग भी जो कोर्ट में केस करते हैं तो बहुत बार हम लोग भी अपियर नहीं हो पाते, एक ही जगह बहुत एक साथ बहुत जगह केस लग जाता है, तो हम लोग भी देते हैं कि भाई अगला डेट दिया जाए, डेट मिल भी जाता है।
हम्म हम्म हम्म। जी जी। हम्म।
खैर हम लोग का तो ये लीगल ये होता है, वहाँ तो उसमें एक्यूज में होंगे वो, तो एक्यूज लिस्ट में है, कुछ उनको इंक्वायरी लेनी है तो सम्मन में इंक्वायरी लेते हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी। हम्म।
इंक्वायरी लेने के बाद अगर उनको समझ में आता है बात कि जैसे उसमें जो बताया ना कि ED एक्ट में जो सेक्शन 19 है पीएमएलए, वो थोड़ा ख़तरनाक एक्ट है।
हम्म। जी। खतरनाक है बिल्कुल। हम्म।
खतरनाक एक्ट है कि उसमें अगर उनको लग जाता है कुछ ऐसा एविडेंस उनके हाथ लग गया और ऐसा प्रूव हो गया कि नहीं साहब ये हैं दोषी, इसमें है रिस्पॉन्स, प्राइमा फेसी यह लग गया कि ये इस इन पर है दोष बन सिद्ध होता है, तो उसको वो बना लेंगे और कहेंगे आपको इस आरोप में हम अरेस्ट कर रहे हैं, और उसको एक बंद इन्वेलप में, इनको कॉपी नहीं देंगे, वो कोर्ट को कॉपी वो हैंड ओवर करते हैं।
हम्म। अच्छा जी। प्राइमा फेसी जी। हम्म। हम्म। अरेस्ट कर रहे हैं। अच्छा, इनको बताएंगे भी नहीं कि किस आधार पर आपकी गिरफ्तारी हुई है।
बस नहीं, इनको इनको इन उसमें विजय विजय मोहन लाल जो चौधरी वाला जो केस है, जो सुप्रीम कोर्ट में खानविलकर साहब जजमेंट है, उसमें उन्होंने कहा कि जो इसकी जो ई सी I R की कॉपी है वो एफ I R नहीं है, और जो आर्टिकल ट्वेंटी से वो गाइडेड नहीं होता कि उसकी कॉपी आपको उपलब्ध करा ही दी जाए।
जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो वो तो खैर अलग मामला चल रहा है, तो उसमें वो करते हैं।
हम्म।
लेकिन अभी सम्मन स्टेज का मामला है, और सम्मन स्टेज में प्राइमा फेसी मुझे ये लगता है प्रेडिकेट ऑफेंस में वो सेक्शन थ्री में तो है कि भाई अगर प्रॉपर्टी है और उसी से आई है और उसकी इनके मालिकाना हक में है तो प्रेडिकेट ऑफेंस वो लगाएगा वहाँ पर, लेकिन लगाएंगे अगर ED वाले वहाँ पर तो, लेकिन इसमें क्राइम में तो कैसे ही हो सकते हैं, क्राइम में नहीं होंगे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
क्राइम के देखिए दो बात उसमें है, मैं बार बार समझा रहा हूँ आपको कि क्राइम में यह है कि क्राइम आपने किया, लेकिन क्राइम से जो पैसा आया, जो प्रॉपर्टी आई, उसके मालिकाना हक में कोई और आदमी है तो वो भी रिस्पॉन्सिबल हो जाएगा।
जी जी जी। जी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
उसके इसमें उतना ही ज़्यादा, वो सेक्शन थ्री में लिखा हुआ है ये चीज़।
वो भी रिस्पॉन्सिबल। जी जी जी।
कई एक बार पहले भी हमने ED सीबीआई का केस के बारे में आपके हम बाइट्स दिया है, और इसमें भी है कि अगर कोई प्रॉपर्टी आई है और उस प्रॉपर्टी के मालिकाना हक में आपका, हाँ आप ओनरशिप में भी फ़ायदा नहीं मिला, ओनरशिप में आप हैं तो आपको आप पर आरोप बन ही जाएगा, क्योंकि जिस समय की घटना उस समय तो न वो रेल मंत्री थे, सरकारी पद पर थे भी नहीं, और न तो वो क्या नाम है ये क्या नाम है उस कहीं पर, पर किसी सरकारी पद पर थे जिसको उन्होंने इन्फ्लुएंस किया उस काम में कहीं नहीं थे।
हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म। फायदा आपको भी मिल रहा है। जी। जी। बन ही जाएगा। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
इनके ऊपर वही आएगा कि वो जो प्रॉपर्टी आई है उस प्रॉपर्टी के ओनरशिप में जो है आप आपके ओनरशिप में है तो आप उस प्रेडिकेट ऑफेंस में है तो आप डिक्लेयर कर दीजिए उसमें भाई हाँ ठीक है हम आया होगा तो हमको नहीं पता है हमको कि किसके फादर के पास कहाँ से प्रॉपर्टी आई है कि ग्रैंड फादर के पास कहाँ से आई, किसका बच्चा जानता है और कहाँ से प्रूव कर पाएगा, वो अलग चीज़ है।
हम्म। जी जी जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म। ठीक है, जी।
तो अपना जो सम्मन जब भी है, सम्मन में अगर जाते हैं या नहीं जाते हैं तो नहीं जाएंगे कोई कोजेंट रीजन बना के देंगे, कन्विंसिंग रीजन देंगे भाई इस कारण से हम नहीं आ पा रहे, हमको नेक्स्ट डेट दिया जाए, यही हो सकता है।
जी। जी। हम्म हम्म। अच्छा, तो तो ये तो एक है सवाल वकील साहब कि हमने देखा कि पहले तेजस्वी नहीं गए और बाद में लालू प्रसाद यादव भी ED के सामने पेश नहीं हुए। एक सिंपल सा सीधा सवाल है कि क्या ऐसा करके दोनों अपने लिए मुसीबतें पैदा कर रहे हैं?
नहीं, उनके वकील ज़रूर गए होंगे, नहीं गए होंगे कुछ लिख के ज़रूर दिए होंगे वो कि हम इस कारण से नहीं आ पा रहे, ऐसे नहीं होता है, वहाँ जाके लिख के दिए होंगे वो, या उनके एडवोकेट अपियर होके बोले होंगे इस कारण से वो नहीं आ पा रहे हैं, वो तो होता है बन के।
अच्छा। हम्म हम्म। जी। हम्म।
अगर उसमें उसमें है कि अगर मान लीजिए वैसा महसूस हो जाए ED अथॉरिटी को, जो डायरेक्टर लेवल अथॉरिटी या असिस्टेंट डायरेक्टर ज्वाइंट डायरेक्टर जो भी हों, जिनको भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी उसमें बने हुए हैं, वो ऑलरेडी सेक्शन फोर्टी नाइन में बना बनाया हुआ है उनको उनको अगर ये महसूस हो जाता है कि नहीं ये टाल जानबूझ के डिलिबरेटली टाल मटोल कर रहे हैं, आना नहीं चाह रहे हैं, तब उसके पास और भी पावर है जो आईपीसी सेक्शन 174 में दिया हुआ है।
जी। जी। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। टाल रहे हैं। ठीक है। जी।
देन वो वारंट निकालेगी या वारंट का प्रोविज़न जो पहले तो आजकल तो नया कानून आ गया ना, पहले तो हम लोग को पुराना वाला अभी भी याद है कि जो सेक्शन सेवेंटी सी आर पी सी और सेवेंटी टू सेवेंटी थ्री में सब दिया हुआ है कि वारंट कुर्की का जो सिस्टम होता है सब उनके सब पावर, सब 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 पावर है, सब पावर है।
अच्छा। जी जी जी। जी जी जी। जी। कुर्की भी हो सकती है और वारंट भी निकल सकता है अगर ED को लग जाए तो।
हाँ लग जाएगा, सब कुछ कर सकते हैं, लुकआउट भी निकाल देगी कुछ भी लेगी।
अच्छा।
अभी तो उनको फॉरेन जाने का परमिशन भी मिल गया है कोर्ट से, इसलिए हाँ हाँ तो अभी तो हमको नहीं लगता अभी मामला वहाँ लेवल तक पहुँचा है।
जी जी जी, हम उस पर भी आएंगे वकील साहब। जी। हम्म हम्म हम्म।
अभी तो सम्मन है और सम्मन में कुछ अगर इनका एडवोकेट अपीयर होकर के कोई कन्विंसिंग रीजन दे देता है कि भाई इस कारण बस अभी हम नहीं आ सकते हैं, हमको इतने दिनों का समय दिया जाए, उसके बाद अपीयर हम होंगे, तो मिल जाएगा टाइम।
हम्म हम्म। हम्म। जी। जी। ठीक है। जी, आपको याद होगा वकील साहब, हमने एक चर्चा की थी एक तस्वीर पर कि लालू जी बैडमिंटन खेल रहे थे और वो तस्वीर काफ़ी वायरल हो गई थी और जिस पर हमने देखा भी कि आगे एक्शन भी हुआ था। देखिए, अब आपने जिक्र किया है कि तेजस्वी यादव विदेश से लौटे हैं और अब विदेश जाने की तैयारी भी कर रहे हैं और वहीं लालू जी की अगर हम बात करें तो लगातार वो बैठकें भी करते हैं, इंडिया गठबंधन की बैठक भी हुई, लालू जी गए भी थे बैठक में, तो क्या इसको भी ED मुद्दा बना सकती है? क्योंकि यहां पर लालू जी ने हवाला दिया है स्वास्थ्य कारणों का, लेकिन वहीं पिछले दिनों हमने देखा था कि इंडिया गठबंधन की बैठक में भी शामिल हुए थे, तो क्या ऐसे में ED के पास एक बड़ा मुद्दा कहीं नहीं मिल जाए ED को?
देखिए, एक तो लालू जी का जो मामला था वो बेल कैंसिलेशन के लिए सीबीआई गई थी सुप्रीम कोर्ट में कि एक बैडमिंटन के साथ फोटो खिंचाते हैं तो स्वास्थ्य, लेकिन स्वास्थ्य ग्राउंड पर इनको बेल नहीं हुआ था।
जी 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 जी। हम्म। हम्म।
इनको जो बेल हुआ था वो फोर थर्टी सिक्स ए में हुआ था कि इन्होंने हाफ ऑफ द जो सज़ा है, पनिशमेंट है, वो बिता चुके हैं और कंकरेंट कई एक और भी था, वो सब मिला करके भी था और उस पर काफ़ी डिस्कशन आर्गूमेंट हुआ था और हाई कोर्ट को अपने अथॉरिटी के अंतर्गत कंप्लीट आर्गूमेंट और कंप्लीट कंसिडरेशन के बाद ही दिया था।
हम्म। हम्म।
और normally bail once granted normally never be cancelled, कभी बेल एक बार ग्रांट हो जाएगा तो कैंसिल नहीं होता है और बड़ा rarest, rarest then rare condition में कैंसिल होता है, तो वो तो अलग बात है।
Never be cancelled. जी। हम्म हम्म हम्म।
अब बच गई बात कि स्वास्थ्य ग्राउंड पर बोल रहे हैं कि हम नहीं आ सकते हैं अभी, तो स्वास्थ्य ग्राउंड पर मीटिंग में बोलना या अभी हम लोग यहाँ पर बैठ के बात कर रहे हैं, घर में बात करना और एक ED के क्वेश्चनायर को फेस करना, दोनों का मेंटल और हेल्थ फिजिकल लेवल अलग होता है, वो अलग बात है।
हम्म हम्म। जी। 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 अलग बात। हम्म हम्म।
दूसरी बात है कि अगर उन्होंने सम्मन पर बुलाया है तो सम्मन पर जाना तो पड़ेगा ही, आज निकल, आज जाएँ कल जाएँ परसों जाएँ, जाना तो पड़ेगा, लेकिन दो तीन डेट पड़ता है उसमें, ऐसा नहीं कि डेट नहीं पड़ता, डेट पड़ेगा, डेट मिल जाता है।
हम्म। जाना पड़ेगा। हम्म।
ऐसा नहीं कि पहला बार सम्मन दिया और उसमें एकदम ये हो गया तो वैसे में कोर्ट भी पर अलाउ नहीं करती है, कहती है किसी को सम्मन करते हैं टाइम दीजिए उसको, एक बार दो बार तीन बार दीजिए, उसके बाद नहीं होगा तो अल्टीमेटली फिर अगर आपको महसूस होता है तो वो उसके लिए सेक्शन सिक्सटी थ्री है पी एम एल ए एक्ट का, उसमें है कि अगर डेलिबरेटली उनको लगता है कि नहीं आ रहे हैं तो सेक्शन वन सेवेंटी फोर में एक्शन ले सकती है वो, हाँ ले सकती है।
जी जी जी। ठीक है। जी जी जी। जी। हम्म। एक्शन ले सकती है।
अभी वो स्थिति लेकिन नहीं आई है।
अभी वो स्थिति नहीं आई है, लेकिन हम आपसे ये जानना चाहेंगे वकील साहब कि अगर आगे भी इस तरह से ED के समन जारी होता है और पेश नहीं होते तो क्या ऐसा करना तेजस्वी यादव को भारी पड़ जाएगा और क्या गिरफ्तारी भी हो सकती है?
देखिए, किसी भी सरकारी प्रोविज़न में ये कंपेलिंग प्रोविज़न डाला हुआ रहता है कि अगर उसकी बात को आप नहीं माने या बार बार बुलाया तो नहीं गए तो उसके आगे का स्टेज भी तो है ना।
जी। हम्म।
लॉ इन्फोर्स करने का तरीका तो सबके पास रहता है कि आपको कभी कोई भी देखिए वो क्वासी जुडिशियल प्रोसीडिंग है, ये जो प्रोसीडिंग चलती है एक क्वासी जुडिशियल प्रोसीडिंग मानी जाती है।
हम्म। जी। हम्म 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 हम्म। हम्म।
तो जो जुडिशियल प्रोसीडिंग के रूप में चल रहा है तो आप अगर उसको डिसोबे कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वायलेशन ऑफ लॉ है, तो उसके पास जो जो पावर है कंपेलिंग अपीयरेंस का वो तो करा सकती है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
ऑलरेडी पहले से लॉ में अभी नया वाला भी बना है ना, न्याय संहिता सुरक्षा संहिता सब देख सब बना हुआ है, आपके सामने किताब सब रखी हुई जस्ट मंगाई है मैंने कल ही इसको, तो उसमें सब सब में प्रोविज़न सब वही डाला हुआ है, लगभग वही है कि अगर आप नहीं जाते हैं सरकारी पदाधिकारी को, कोई भी किसी कानून के अंतर्गत अगर आपको बुला रहे हैं और नहीं जा रहे हैं और उसको पदाधिकारी का लग रहा है कि डेलिब्रेट है, ये जानबूझ करके आप कर रहे हैं, तो उसमें एक्शन का पावर होता है और लेता है।
जी जी जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, किताब हमारे सामने है। जी। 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 हम्म हम्म। डेलिबरेट है जी। फिर गिरफ्तारी भी हो जाती है।
अल्टीमेटली गिरफ्तारी का शक्ति भी दी हुई है।
और क्या कुछ हो सकता है वकील साहब?
गिरफ्तारी का आगे क्या हो सकता है?
मतलब आप कह रहे थे कि कुर्की भी।
नहीं, गिरफ्तारी से अगर मऊ तो कुर्की उसके लिए होता है जो लापता हो गया, लाप वो तो ऐसे वो तो इन लोगों पर लागू नहीं है भाई, तो घर में ही तो पद पर हैं, जगह पर बैठे हुए हैं, घर है, मकान है,
जी। जी जी जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
हम्म।
वो तो उसके लिए कोई घर छोड़ के भाग गया, नहीं मिल रहा है, डिसअपियर, उसके हाँ उसकी कुर्की जब्ती होती है।
नहीं मिल रहा है तो उनकी कुर्की जब्ती होगी, लेकिन यहाँ पर अल्टीमेट और बड़ा एक्शन यही हो सकता है अगर बार बार डिनाई किया जाए कि गिरफ्तारी हो सकती है।
हाँ हाँ अगर मान लीजिए बार बार उसको लगा कि डेलिबरेटली कर रहे हैं, तब अल्टीमेट वारंट पर जा सकती है वो।
जी, डेलिबरेटली कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है। अब वकील साहब जी।
उसमें भी प्रोविजन है, शुरू में बेलेबल वारंट इशू करते हैं, बाद नॉन बेलेबल इशू इशू करते हैं, ऐसा भी प्रोविजन है।
हम्म हम्म। ऐसा भी प्रोविजन है। देखिए, लगातार हम लोग इस मुद्दे पर आपसे बात करते आए हैं और जानने की हम लगातार ये कोशिश करते हैं कि क्या कुछ हो सकता है। वकील साहब, आपने अक्सर एक बात कही है कि सीबीआई से भी ज्यादा खतरनाक होती है ED, तो हम फिर से एक बार उसी सवाल पर आएंगे कि क्या वाकई में इतनी खतरनाक है ED?
देखिए, ED के पास प्लेनरी पावर तो है इनिशियली, लेकिन अल्टीमेटली कोर्ट भी है इस कंट्री में, और कोर्ट की शक्ति को कहीं से भी कम नहीं किया जा सकता इस केस में।
जी। हम्म हम्म। हम्म।
हाँ, ED के केस में थोड़ा सा कोर्ट में भी क्या है कि देख रहे हैं बहुत लोगों को बेल नहीं दिया जा रहा है, जबकि मात्र सात साल सज़ा इसमें मैक्सिमम दिया गया है, और सात साल सज़ा में कई एक जजमेंट भी आ गया, लेकिन हाँ उसमें ED एक्सेप्शन में दिया हुआ है, सही बात है।
हम्म। जी जी। हम्म।
लेकिन तब भी ED वाले में है कि थोड़ा सा इनका जो बेल टफ कर दिया गया, जो कई एक लोग गए भी हैं और किसी अप्रूवर ने भी नाम ले लिया है तो टाइम लंबा लग रहा है, तो उस पर तो ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में विचार चल रहा है, इस बात पर अलग से हो रहा है, वो अलग बात है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन ये जो सम्मन है और अभी है तभी वो स्थिति नहीं आई कभी इनको अरेस्ट कर लिया जाए, ऐसी कोई बात नहीं बन पा रही है।
हम्म।
सम्मन अगर ये नहीं आता और कोई कोजेंट रीजन देते हैं, उसमें कन्विंसिंग इंटरवेनिंग रीजन दिखाते हैं कि साहब इस कारण से हम नहीं आ पा रहे हैं, और उनको लग जाता है तो एक दो डेट वो देंगे उसमें, कोई ऐसा कोई बात
हम्म हम्म हम्म। हम्म। नहीं आ पाए जी। ठीक है, लेकिन क्या सीबीआई से ज्यादा खतरनाक है ED?
इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई शक नहीं।
कोई शक नहीं है। मतलब अगर आप सीबीआई से बच भी जाएं तो ED से बचना मुश्किल है।
सीबीआई सीआरपीसी से जो नया वाला जो है सुरक्षा संहिता से वो गाइडेड होता है, लेकिन वो पहले ये ED के पास बहुत सारी और शक्ति है जिसमें है कि उसको एफआईआर कॉपी नहीं देनी है, अरेस्ट करने में केवल आपको पहले है कि अरेस्ट का कॉज बता क्यों अरेस्ट कर रहे हैं, किस आरोप में अरेस्ट कर रहे हैं, वो नहीं बताती, वो कहती है बस आप पर ग्राउंड्स ये ग्राउंड्स बन रहा है, हम आपको अरेस्ट करने जा रहे हैं, और आप पर जो एलिगेशंस बन रहा है स्पेसिफिक वो हम कोर्ट में इन्वेलप में सबमिट करेंगे, सील्ड इन्वेलप में, सील्ड, हाँ कोर्ट से आप बाद में मांग सकते हैं, कोर्ट चाहेगी तो आपको दे देगी।
जी। जी जी। हम्म। हम्म। जी जी जी। हम्म। हम्म। जी। इन्वेलप में सबमिट कर देंगे, सील्ड इन्वेलप में। जी जी जी। अच्छा, एक आखिरी सवाल वकील साहब के पाँच तारीख को तेजस्वी यादव को दोबारा से ED के सामने पेश होने को कहा गया है, क्या लगता है पाँच तारीख को क्या होगा? और एक सवाल और है इसमें मेरा कि कैसे बच सकते हैं लालू और तेजस्वी इस मामले से?
देखिए, बचने का तो वही है कि उनका जो कोई कुछ जो वहाँ सवाल जो किया जाएगा उसको कन्विंसिंगली बता देंगे कि नहीं हमारी प्रॉपर्टी इस कारण से आई है, इस बिजनेस से आई है, यहाँ से हमको आई है।
हम्म हम्म हम्म।
उसको कहीं भी कोई भी नोटिस होता है, इनकम टैक्स का हो, ED का हो या किसी और लॉ में होता है, तो आपको ऊपर होना, आप अपने को तो बताएं, बचाएंगे, अपने निर्दोष साबित करेंगे भाई हमारे ऊपर ही नहीं है, और उनके ऊपर भी है, प्रोसिक्यूशन के ऊपर भी, उनको भी दोष साबित करना पड़ेगा, दोनों के ऊपर आएगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। दोनों को, जी।
ऐसा नहीं है कि वो बोल देंगे तो उनको भी दोष कोर्ट में स्टैंड करना चाहिए।
जी जी।
अगर कोर्ट में स्टैंड नहीं करेगा तो अल्टीमेटली फिर वहाँ से रिलीफ मिल जाएगी, सो बात नहीं।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन कोई ऐसा नहीं है कि कोई यहाँ पर राजा साहब का राज चल रहा है कि भाई एक बार जो बोल देंगे तो आदेश हो जाएगा, सो नहीं है।
हम्म।
Already there is a court, और कोर्ट ऑफ लॉ है, कोर्ट देखती है हर एक चीज़ों को।
बिल्कुल बिल्कुल।
और बहुत सारे लोगों को देखिए बहुत सारा एक्शंस हुआ है, कितने पर नेशनल सिक्योरिटी एक्ट लग गया तब भी कोर्ट कहती है कहाँ से एनएसए कोई इंग्रेडिएंट नहीं है इसलिए नहीं लागू होगा, तो वो उस पर अलग बात है, वो लगेगी।
हम्म। हम्म। हम्म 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 हम्म। जी जी जी। हम्म।
Prevention of money laundering act है तो उसमें एक इनके ऊपर यही है कोई प्रॉपर्टी है, उस प्रॉपर्टी को बोल रही उसी प्रेडिकेट ऑफेंस से आई है जिससे ये प्रॉपर्टी बनी है, उस प्रॉपर्टी का मालिकाना हक में नाम इनके, जबकि उसमें नाबालिग थे ये, उसमें इनका नाम डाला गया था, तो उसके उसके कारण इनके ऊपर है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो इनके ऊपर बहुत सीवियर कोई एलिगेशंस नहीं बन रहा है, लेकिन चूंकि सेक्शन थ्री में उसको बढ़ा दिया गया, उसके जो एरिया को थोड़ा वाइड कर दिया गया, उसके कारण थोड़ा इनके ऊपर एलिगेशंस आ जा रहा है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। जी जी जी। एलिगेशन आ रहे हैं जी।
सम्मन पर तो जाना पड़ेगा ही, इन्वेस्टिगेशन इन्वेस्टिगेशन को कोऑपरेट करना ही पड़ेगा।
जाना पड़ेगा, कोऑपरेट करना ही पड़ेगा। तो सुना आपने क्या कुछ बताया है वकील साहब ने। देखिए साफ साफ कह दिया है कि बुलावे पर यानी कि समन पर आज ना कल जाना तो पड़ेगा ही और कोऑपरेट भी ED के साथ करना ही होगा। तो ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।